तो कहानी की शुरुआत में हम मैक्स नाम के एक लड़के को देखते हैं, जो कई सालों बाद अपनी मा के साथ उसी पुराने घर में आया था जहां पर उसका जन्म हुआ था, दरसल वो जब छोटा था तो उसके फादर की मौत किसी भयानक एक्सिडेंट में हो गई थी, और इ नहीं चाती है कि मैक्स इन सब चीजों के बारे में जाने, इसके बाद मैक्स अपने उसी रूम में जाता है जहां पर वो रहा करता था, उसे वहाँ पर एक स्पाइरल गैलेक्स ही नजर आती है, जो उसके फादर ने बच्पन में उसके लिए बनाई थी, वो अपना सारा सा कर बहुत हैरान था, उसे भी नहीं समझाता कि आखिर उस टीवी में इतने चेंजिस कैसे हो रहे हैं, और उसमें वो तरंगे किस तरह से पैदा हो रही है, हलाकि वो इस बात को यहीं पर इगनोर कर देता है, और अपने स्कूल के लिए निकल जाता है, रास्ते में उसे एक एक कंपनी की लैब नजराती और उसी लैब में मैंक्स के फादर काम किया करते थे, उसी दौरान मैंक्स को मूली का कॉल आता है, और जैसे ही वो मबाईल को स्वाइब करके कॉल उठाने की कोसिस करता है, तो दुबबारा वही तरंगे मॉबाईल के स्क्रίν पर भी उसे नज इसकारण वो कॉल पिक नहीं कर पाता और मॉबाइल भी वहीं पर स्ट हो जाती है इसके बाद हमें उसी लैप के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहां हम एक ऐसी चीज को दीख पाते हैं जो मैक्स के वहां पर मौझूद होने पर हल चल चल कर रही थी मानो की जैसे वो अस्टार्ट हो रही हो इसके बाद मैक्स अपनी सैकल से स्कूल चला जाता है जहांपर हमें पता चलता है कि मैक्स के फादर को सहर का हर एक इंसान पहचानता था क्योंकि उसके फादर एक बहुत ही मसहूर सैंटिस्ट थे जिनोंने इंसानी दुनिया के लिए कई तरह की खोज की थी अस्कूल में मैक्स अपने आपको अकेला महसूस करता है लेकिन उसी दोरान उसकी सोफिया नाम की एक लड़की से मुलाकात होती है और कुछी दिनों में वो बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं इसके बाद हम माइल्स नाम की एक आदमी को देख पाते हैं जो मौली और मैक्स से मिलने आया था दरसल माइल्स मैक्स के फादर के साथ ही एंटेक कंपनी में काम क्या करता था और वो भी एक साइंटिस्ट ही था वो मैक्स के फादर का बहुत अच्छा दोस्त था और उसके father and tech company के बहतरीन scientist में से थे जिनकी lab में हुए एक accident से मौत हो गई थी इसके बाद हम उसी and tech company की lab को देख पाते हैं जहाँ पर हम कुछ scientist को देखते हैं जहाँ वो किसी तरह का कोई experiment कर रहे थे वो लोग पानी को लेकर किसी experiment को कर रहे होते हैं लेकिन पानी में एक जोरदार blast हो जाता और देखते ही देखते वहाँ पर मौझूद सारा पानी freeze हो जाता है और जैसे ही एक scientist उस पानी को छूने के लिए आगे बढ़ता है तब ही एक दूसरा scientist वहाँ के सारे machine off कर दीता है और हम उसी पानी से किसी रोबोटी gadget को वहाँ से भागते हुए देखते हैं जिने वहाँ पर मौझूद लोग पकड़ने की courses भी करते हैं लेकिन वो भागने में कामयाब रहता है उसी रात हम मैक्स को देखते हैं जो अपने घर के इंटरनेट पर अपने फादर के साथ हुए उस हादसे के बारे में कुछ जानकारिया जुटाने में लगा हुआ था और उसी दोरान उसे पता चलता है कि जिस लैब में उसके फादर काम किया करते थे वहाँ पर बहुत पहले एक बहुत बड़ा एकसिडेंट हुआ था जिसके चलते उसके फादर की मौत हो गई थी इससे पहले कि वो और कुछ जानकारिया जान पाता इंटरनेट में कुछ एरर आ जाता है जिसके चलते मैक्स को बहुत गुस्सा आता है और हम देखते हैं कि उसके हाथों में से किसी तरह की कोई एनर्जी बाहर निकल रही है और इस एनर्जी को देखने के बाद मैक्स को कुछ भी समझ नहीं आता वो अपने हाथों को बार-बार चेक करने लगता है लेकिन वो एनर्जी उसके हाथों पर ही बनी रहती है वो समझ जाता है कि वो कोई आम इंसान नहीं है उसके अंदर किसी तरह की कोई पावर मौजूद है जिसे वो आज तक पैचान नहीं पाया और नहीं उसे कभी कंट्रूल कर पाया लेकिन जब एनर्जी उसे साफ साथ दिखने लगी तो उसे यकीन हो गया और वो इस एनर्जी को कंट्रूल करने और उन्हें यूज करने का डिशाइट करता है इसी कारण अगली सुबा होने पर वो जंगल में पहुंच आता है जहां पर वो उन एनर्जी तरंगों को अपने काबू में करने का सोच कर गया था लेकिन हम देखते हैं कि वो अपने उस एनर्जी को कंट्रूल करने में पूरी तरह से नाकाम होता है क्योंकि उसके हाथों में मौजूद एनर्जी बहुत ही जादा थी इसके बाद हम मैक्स और सूफिया को एक रेश्टोरेंट में देखते हैं और वहाँ पर अभी भी मैक्स को उसकी वो एनर्जी परिशान कर रही थी और वो नहीं चाता था कि इस बात की जानकारी सूफिया को मिले इसलिए वो वहाँ से वास्रूम की तरफ चला जाता है और उन एनर्जी को कंट्रूल करने की कोर्सिस करता है लेकिन बहुत ट्राय करने पर भी वो एनर्जी उसके कंट्रोल में नहीं आती वो देखता है कि अब उसकी पूरी बाड़ी से उसी तरह की वो एनर्जी बाहर निकल रही है और वो अपने आपको बहुत ही कमजोर महसूस करने लगता है इसके बाद उस वास्रूम की लाइट चली जाती है और अंधेरा होने पर हम देख पाते हैं कि मैक्स की पूरी बाड़ी से उसी तरह की एनर्जी तरंगे बाहर निकल रही है ये जानने के बाद मैक्स पूरी तरह से डर जाता है उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि आखिर वो सारी एनर्जी को कंट्रोल कैसे करे इसकारण वो सोफिया को उसी रेस्टोरेंट में अकीला छोड़कर बहां से सिधा जंगल की तरफ चला जाता है रास्ते में हम किसी को देखते हैं जो मैक्स का पीछा कर रहा था और वो उसकी एनर्जी तरणगों को भी ट्रेस कर पा रहा था वो देख पा रहा था कि उसकी बॉड़ी से किसी तरह की तरणगे बाहर निकल रही है और कई दिनों से ही कोई मैक्स का इसी तरह से पीछा कर रहा होता है मैक्स भागते हुए जंगल में पहुँचता है जहाँ पर वो एक बार फिर से उनी एनरजी तरंगों को कंट्रोल करने की कोसिस करता है लेकिन वो इस बार भी नाकामया भी रहता है क्योंकि उसकी बाड़ी में लगतार वो एनरजी इंक्रीज हो रही थी लेकिन मैक्स उन तरंगों को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था इसी करन वो बहुत ज़्यादा घुसा हो जाता है और वो जोर से चीकता है और जैसे ही वो चीकता है वो वही पर बेहोस हो जाता है उसे जब होस आता है तो वो अपने आपको अपने घर में पाता है और इस बात से बहुत हैरान था क्योंकि जब वो बेहोस हुआ था तो वो तो जंगल में था उसे समझ नहीं आता कि वो अपने घर पर कैसे आया टीसर्ट उतारने के बाद मैक्स को अपनी बॉड़ी पर कुछ ऐसे निसान नजर आते हैं जो उसकी बॉड़ी पर पहले नहीं थे इस कारण वो बहुत ज़्यादा डर जाता है तब ही मैक्स के रूम में हम उस रोबोटी गैजट को देख पाते हैं जो उस लैब से उन सारे साइंटिस्ट से बचकर भागा था मैक्स भी उस गैजट को देख लेता है और वो डर जाता है इसी कारण वो वहाँ से भाग कर एक दूसरे रू गैजट है और उसका नाम श्टील है जिससे मैक्स की रक्षा करने के लिए बनाया गया था हलाकि उसे सिवाए इस बात के और कुछ चीज़े याद नहीं क्योंकि उसकी मेमोरी को एरेज कर दिया गया और उसे सिर्फ यही पता है कि उसको मैक्स की रक्षा करनी है अश्टील बेहुस होने से पहले अश्टील ने ही उसके अंदर से निकलने वाली सारी तरंगों को अपने अंदर ट्रांसफर कर लिया था, वो बताता है कि इस ओवरलोड के कारण मैक्स की मौत भी हो सकती थी, अश्टील मैक्स को बताता है कि उसके अंदर से निकलने वाली एनरजी का ना क्योंकि मैक्स और अश्टील दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं मैक्स को भी अब अश्टील की सारी बाते समझ आ चुकी थी और वो समझ चुका था कि अश्टील उसके लिए कितना जरूरी है और अगर वो उसके साथ रहेगा तो वो अपनी बॉडी से निकलने वाली एनरजी तरंगों को समझ सकता है और उसका इस्तिमाल भी कर शकता है इसके बाद मैक्स और अश्टील दोनों जंगल की तरब जाते हैं जहां पर अश्टील मैक्स को उन तरंगों के बारे में और भी कई चीजे बताना चाता था जंगल में पहुँचने के बाद हम कुछ लोगों को देख पाते हैं जो उसी लैब से आये थे जहां से अश्टील भागा था और वो अश्टील को पकड़ने के लिए वहाँ पर आये थे मैक्स और अश्टील उन लोगों को देख लेते हैं और उनसे बचकर वहाँ से भागने लगते हैं उसी दोरान हम अस्टील के कुछ मेमोरीज को देखते हैं जिने अस्टील भी देख रहा था वो उस दोरान उसी हाथसे को देख पाते हैं जो उस लैब में हुआ था जिससे मैक्स के फादर की जान गई थी अश्टील जब इन मेमोरीस को देखता है तब मैक्स भी सारी चीजे देख पा रहा था क्योंकि मैक्स अश्टील से पूरी तरह से connected था इसके बाद हम मैक्स को देखते हैं जो हमें साश्टील को अपने पास ही रखता है वो उसे अपने school bag में रखकर school जाता है वहीं उसके पास सोफिया आती है जो उसे lunch के लिए ले जाना चाती थी लेकिन मैक्स उसे मना कर देता है क्योंकि उसके साथ अश्टील भी मौझूद था और वो नहीं चाता था कि सोफिया को इस बारे में कभी कुछ पता चले इसकारण वो वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम अश्टील को देखते हैं जो मैक्स को अपनी उन power को control और उन्हें यूज करने के तरीकी के बारे में बता रहा था यहाँ पर हम देखते हैं कि मैक्स भी अपनी sales बोरी तरह से control कर रहा था और उन्हें use करने के लिए भी अप पूरी तरह से तयार है उसी दोरान अश्टील मैक्स को बताता कि हमें हर तरह से पूरी तरह से तयार रहना है ताकि हम हमारे दुस्मनों से सामना कर सके उस दोरान मैक्स और अश्टील पूरी तरह से एक दूसरे से कनेक्ट हो चुके थे तब ही हम देख पाते हैं कि मैक्स की बॉड़ी पर एक आर्मर आ चुका है जो उसे प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया था और वो मैक्स और अस्टील के कनेक्ट होने के बाद उसकी बॉड़ी पर आ चुका था और अब वो दोनों एक दूसरे से पूरी तरह से देख सकता था इस दोरान मैक्स उसी दिन के कुछ सीन को देख पाता था जिस दोरान कुछ एलियन ने मैक्स के फादर के उस लैब पर अटैक किया था अस्टील उसे बताता है कि उन एलियन्स को अल्टरा लिंक्स एलियन्स कहा जाता है जिन्होंने उस लैब पर अटैक करके एक बहुत बड़ा ब्लास्ट किया था जिस कारण मैक्स के फादर की मौत हो गई थी इसके बाद स्टील मैक्स को बताता है कि अल्टरा लिंक एलियन बहुत ही जादा खतर नाक होते हैं जो पृत्वी पर मौझूद रिसूर्सेस को अपने कंट्रूल में करके एक नेचूरल डिजास्टर बिला सकते हैं और उस दिन भी यही हुआ था जब उसके फादर उस लैब में काम कर रहे थे तब अल्टरा लिंक एलियन ने उस लैब पर अटैक करके उसके फादर को खत्म कर दिया था मैक्स को स्टील की बाते सुनकर बहुत जादा हैरानी होती है हलाकि वो उन अल्टरा लिंक से एलियन के बारे में और भी कुछ जानना चाता था इसी कारण वो अ पर एक बहुत बड़ा ब्लाश्ट हुआ जिस कारण से उसके फादर की मौत हो गई माइल्स की बाते सुनने के बाद मैक्स पूरी तरह से कंफ्यूज था क्योंकि अस्टील ने तो उसे कुछ और बताया था और माइल्स उसे कोई और दूसरी कहानी बता रहा था इसी दोरान मैक्स के अंदर मौजूद वो तरंगे एक बार फिर से बाहर आने लगती है जिस कारण मैक्स को वहां से जाना पड़ता है वो भागते हुए अपने घर की तरफ जा रहा था लेकिन तबी रास्ते में उसे एक तुफान न जराता है जो उसका पीछा कर रहा था दरसल ये सूपर हीरो में कनवर्ट हो जाता है जो उन अल्ट्रा लिंग केलियन को बुरी तरह से हरा कर वहां से भगा दीता है इसके बाद मैक्स को एक बार फिर से अश्टील के विजन दिखाई देने लगते हैं जिस दौरान वो देखता है कि उसके फादर की मौत में अश्टील का याद था क्योंकि उस घटना के दौरान अश्टील भी वहाँ पर मौजूद था और वो समझ जाता है कि अश्टील भी एक अल्ट्रा लिंग केलियन है जो मैक्स के लिए खत्रा साबित हो सकता है लेकिन अश्टील उसे बताता है कि वो तो सिर्फ उसके फादर के साथ किसी जिसके जर्ये वो अल्ट्रा लिंग एलियन को इस दाती से हमिसा के लिए खत्म करने वाले थे लेकिन मैक्स अश्टील की किसी भी बात को मानता नहीं क्योंकि उसने अश्टील के वीजन में सारी चीज़े देख ली थी और इसलिए वो वहाँ से चला जाता है जैसे ही मैक्स अपने घर पहुँचता है तो वहाँ उसे वही लोग नजराते हैं जो अश्टील का पीछा कर रहे थे जिससे मैक्स पूरी तरह से गबरा जाता है क्योंकि उसे लगता है कि वो लोग उसे भी नुकसान पहुचा सकते हैं मैक्स की मदर मोली भी घर में ही मौजूद थी इसल के बारे में भी सारी बाते पता चल चुकी है उन्हें पता चल चुका है कि मैक्स और अश्टील दोनों एक दूसरे से इंटर कनेक्टेट हैं इस कारण वो मैक्स को भी पकड़ना चाते हैं इस दोरान माइल्स बताता है कि उन्हीं लोगोंने मैक्स के मदर मोली को भी किड़ कर लिया है, जिसे उन्होंने उसी लैब में रखा है, इसके बाद मैक सीधा सोफ्या के घर जाता है, जहां वो उसका ट्रक लेकर उसी लैब की तरफ जाने लगता है, इसके बाद हम मोली को देखते हैं, और हमें पता चलता है कि एंटे कंपनी की मालकिन कोई और नहीं बलकि मो और उसे वहाँ पर स्लीपिंग मोड में डाला हुआ था तब ही एक बार फिर से मैक्स को विजन आने लगते हैं वो अपने फादर की मौत वाले दिन को अपने उस विजन में देखता है जहां उसे पता चलता है कि मैक्स के फादर के मौत का असली जमेदार स्टील नहीं है और उसी था जो मैक्स के फादर का दोस्त होने का नाटक कर रहा था दरसल माइल्स अल्ट्रा लिंग के एलियन के साथ मिलकर मैक्स के फादर को खत्म करना चाता था क्योंकि उसके फादर के पास बहुत सारी ऐसी पावर थी और वो भी एक एलियन ही थे जो उन अल्ट्रा लिंग केलियन को धर्ती पर आने से रोकने और उन्हें खत्म करने के लिए हमिशा कुछ ना कुछ ट्राइ करते रहते थे इसी कारण मायल्स अल्ट्रा लिंग के साथ मिलकर उसे खत्म करना चाता था और उसने एक दिन ऐसा ही किया जिस दोरन मैक्स के फादर उस लैब में अल्ट्रा बड़ा ब्लाश्ट हुआ जिसकी वज़े से उसकी फादर की मौत हो गई ये सब दीखने के बाद मैक्स अब सब कुछ समझ चुका था इसके बाद हम माइल्स को देखते हैं जो अब अपना सूट पहन कर वहाँ पर आ चुका था और वो बहुत ही ज़ादा ताकतवर भी था क्यूंकि उसके अंदर भी बहुत सारी ऐसी एनरजी मौजूद थी जो उसने मैक्स के फादर से ली थी वो मैक्स को वहाँ पर मानने लगता है और उसे उसी चेमबर में जानी को कहता है जहाँ पर अस्टील मौजूद था और वो मैक्स को भी उसके फादर की तरह ही खत्म करना चाता था मैक्स अस्टील के चेमबर में जाता है तो वो अस्टील के साथ एक पर फिर से इंटर कनेक्टेट हो जाता है जिस कारण उसकी पावर कंट्रूल में आ जाती है और वो सूपर हीरो में बदल जाता है जिसके कारण अब वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुका था और वो माइल्स पर बहुत बारी पढ़ता है अब मैक्स माइल्स को बुरी तरह से मानने लगता है और थोड़ी दिर बादी वो माइल्स को खत्म कर देता है इसके बाद हम मॉली को देखते हैं जो मैक्स को बताती है कि वो सारी चीजे पहले से जानती थी कि उसके फादर एक केलियन थे और उन्हें पता था कि मैक्स भी एक केलियन है क्योंकि मैक्स के फादर के पास जो पावर थी वही पावर मैक्स के पास भी है मोली ने मैक्स को कई चीजे नहीं बताई थी क्योंकि वो जानती थी कि मैक्स के बारे में लोगों को पता चल गया तो वो उसके साथ ना जाने क्या करेंगे इसी कारण वो एक सहर से दूसरे सहर में मैक्स को लेकर रहने लगी लेकिन माईल्स के बुलाने पर उन्हें दुबारा से यहां पर आना पड़ा और मौली को भी नहीं पता था कि माईल्स ही मैक्स के फादर का असली कातिल था और अब सब कुछ ठीक हो चुका था तो मैक्स अब सोफिया से मिलने जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म होती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा ले